सकते हो, पढ़ सकते हो। आगे बढ़ते हैं। आप लोग मुझे ये बताइए, पिछली क्लास में हमने आपको वर्ग और घन पढ़ाया था, स्क्वायर एंड क्यूब पढ़ाया था, तो फटाफट उस पर आगे बढ़ते हैं। वो टॉपिक तो फिलहाल खत्म करेंगे आज, लेकिन टेस्ट होगा, लाइव टेस्ट, लाइव टेस्ट होगा आज़ादी महोत्सव बैच का। पिछले एक सप्ताह के दिन बहुत ही बुरे गुजरे हैं, एक प्रकार से हॉस्पिटल में ही गुजरे हैं, आपको बताएंगे बाद में डिटेल में, इसलिए मैंने शुरुआत में बात किया। और आज कुछ छोटे-छोटे क्वेश्चन हम देंगे और आप लोगों को उनके जवाब देना है, ठीक है? बिल्कुल सुनिए ध्यान से, प्यार से सुनिए। छोटे छोटे क्वेश्चन होंगे, उनका आंसर आप लोग देंगे। जैसे मान लीजिए मैंने एक एकदम बिल्कुल छोटा सा क्वेश्चन आपसे पूछा कि मेरे भाई ये बताओ, यहां पर घन है, इसका मान क्या होगा? फटाफट जवाब दीजिए। वंदना जी कह रहे हैं कि टीचर बनूंगी तो आपको मिठाई खिलाने प्रयागराज आऊंगी। जी बिल्कुल, हमारी कोशिश है कि आप जल्दी से जल्दी मिठाई लेकर के आएँ और आप बहुत जल्दी टीचर बने। भाई बनेंगी तभी तो लाएंगी ना। आप लोग कमेंट करिए, तब तक मैं ये थोड़ा सा वाटर लेके आया एंड मतलब मिटाने के लिए। ठीक है, आइए बात करते हैं। आज टेस्ट होगा एक प्रकार से, छोटे छोटे क्वेश्चन होंगे, उनका आप लोग जवाब देंगे। आज आगे नहीं पढ़ाया जाएगा, अगली क्लास में मैं आगे पढ़ाऊंगा। एनीवन कोई जवाब देगा इसका भैया क्वेश्चन का? कल्पना निषाद, मैंने क्वेश्चन पूछा ऊपर, इसका मान क्या आएगा? जिनको नहीं आ रहा वो नो लिख के कमेंट करेंगे, या ओ नो। आपको आ रहा है यस या नो? आ, नहीं आ रहा है, कोई बात नहीं, आइए मैं बताता हूं। एक बात ध्यान रहे, ये क्लास सिर्फ उनके लिए है जिनको math नहीं आती है। जिनको आती उनके लिए बिल्कुल यहाँ टाइम पास नहीं करना, वो निकल लें चुपचाप यहाँ से। जिनको ना आती उनको सिखाने की पूरी गारंटी है। आइए मैं आपको समझाता हूं सिस्टम से, प्यार से, धीरे धीरे।
देखो भाई, यहाँ पे समझो जो ये सेवन टू नाइन है, मैंने आपको घन याद करवाया था ना, याद करवाया था। मुझे ये बताओ, कुछ याद है, कुछ भूल गए, कुछ याद रहा कि पूरा याद रहा? नाइन का क्यूब क्या होता है? हम्म, नाइन का क्यूब ये होता है ना, सेवन टू नाइन होता है ना, बोलो हाँ होता है। तो नाइन का क्यूब सेवन टू नाइन होता है, कुल मिला के क्यूब वाला है, तो इसे हम ऐसे कर सकते हैं, अगर डीटीएल में हल करेंगे, इंग्लिश उच्चारण मेरा हो सकता ना सही हो, ऐसे हाँ, ये सात सता उनचास सत्तर तीन सौ तिरालीस, ये सेवन का होता है, अगर आपने घन याद कर रखा होगा। दोनों में अलग अलग कर दिया आपको समझने के लिए, तो इसको मैं नाइन अपान सेवन लिख सकता हूं। मुकेश, जीनत अंसारी, मिट्टू, पूजा, आ रहा सबको समझ में? ठीक है, चलिए। इसीलिए कहते हैं मेरे भाई मेरे बाबू, ये याद कर लो, जब आप कंपटीशन में कोई क्वेश्चन करोगे तो ऐसे छोटे से अगर कहीं आपको बीच में पार्ट मिलते हैं, बेसिक सही नहीं है, आप ये सब नौटंकी करोगे वहां तो टाइम बीत जाएगा, टाइम नहीं बच पाएगा। ठीक है, समझ रहे हैं ना? आइए अब मुझे बताओ, एक सांस में फट से पंद्रह का घन क्या होगा, फिफ्टीन का क्यूब क्या होगा? चलो ये मैं पूछ रहा हूं आपसे, फिफ्टीन का क्यूब क्या होगा? जैसे मैंने पूछा कि फलाने बताओ आपका क्या नाम है, आप कहते हो पंकज, मोहित, पूजा, मोनू, मोना, पता नहीं क्या क्या। आपका नाम बताने के लिए आपको कलम की जरूरत नहीं पड़ती ना, तो वैसे इसको बताने के लिए आपको पेन नहीं चाहिए। फटाफट बताओ। सबसे पहले मनीता राव ने बताया है, नीलम सागर, बिल्कुल। तो ये याद रहना चाहिए, हमारी यही कोशिश है, क्योंकि ये है बिल्कुल जीरो लेवल वाला बैच, तो इसमें हम आपको पढ़ाते नहीं सिखाते हैं। पढ़ाने और सिखाने में अंतर होता है। कर लोगे ना पक्का? ठीक है। आज ये टेस्ट टाइप का हो रहा है। दूसरा ये बताओ, 720 का 90 परसेंट कितना होगा भैया?
आपका इंटरेस्ट आए, बस हमारी ये कोशिश है math में, math से आपकी मोहब्बत हो जाए, मतलब प्यार हो जाए आपको math से, वो आंखों में नींद ना दिल में करार वाली, जिससे रात रात भर बैठ के आप math पढ़ें, समझ रहे हो ना। और फिर जब प्यार हो जाता तो नींद तो ऐसे भी नहीं आती है, तो इसीलिए हमारी कोशिश है ना कि math से हो जाए। देख रहे हो मुझे इतना ज्यादा हो गया कि इतना दिन से सोया नहीं हूं, आंख देख रहे हो कैसे हुई। चले आगे बढ़े, चलिए 720 का 90% कितना होगा। सबसे पहला अगर कोई जवाब दिया है तो इसमें जर्रर अहमद जी ने दिया भाई, बहुत अच्छे, वेरी गुड। पूजा सिंह बोल रही कि 648 परसेंट। अरे बकलोल इंसान, परसेंट का चिन्ह नहीं लगेगा। जब आंसर निकाल रहे हैं तो परसेंट का चिन्ह कहां से लगेगा? 720 इंटू नाइन्टी। भैया यहां पर देखो, मेरी बात को बुरा ना माना करो, पढ़ते टाइम कुछ भी सब चलता है। परसेंट का चिन्ह हटाएंगे तो 100 से भाग करेंगे, बस दो जीरो से एक जीरो से एक जीरो, एक जीरो से एक जीरो। ये 72 को 9 से multiple करो, नाइन टू जा एटीन, नाइन सेवन जा sixty three and one sixty four, ये आंसर आएगा बस, इसमें परसेंट नहीं लगाना। राजन यादव कह रहे हैं मैम की फोटो दिखा दीजिए। अरे गधा, पढ़ लो, मैम के चक्कर में ना पढ़ो, नहीं मैम लोग ना तुमको पाताल लोक भेज देंगी। पढ़ लो पहले, मैम के चक्कर में ना पढ़ो, मैम बहुत डेंजरस है, देख लोगे तो तुम सोओगे नहीं आज। देखो अगला तीसरा, पक्का कर लोगे सभी ना? ठीक है। अब भाई कमेंट नहीं देखूंगा मैं, कमेंट के चक्कर में सब गड़बड़ हो जाता है। चलो देखो, सेवन अपान फाइव का परसेंटेज में मान बताओ। ये क्लास सिर्फ उनके लिए जिनको math नहीं आती, जिनको आती वो मजा लेने यहां नहीं आएंगे, वो चुपचाप भाग जाएंगे यहां से। जिनको ना आती वो जाएंगे नहीं क्लास छोड़ के। इसका मान बताओ, मैं बताऊंगा नहीं आएगा। रेगुलर मैं पढ़ाता हूं, आज आपका टेस्ट हो रहा है बस। अलग अलग तरह के बहुत सारे क्वेश्चन होंगे। जब रेगुलर पढ़ाता हूं तो एक ही टॉपिक बेहतरीन तरीके से चलता है।
इसका आंसर कोई बताया? अरुण, परसेंट में मान आएगा भाई, परसेंट में आएगा। भूरा सिंह, कल्पना निषाद, परसेंटेज में आएगा। बहुत इजी है। परसेंटेज में बदलना है तो आपको सौ से गुणा करना है, और जब परसेंटेज का चिन्ह हटाना होता है तो सौ से भाग करना होता है मेरे भाई। तो इसमें क्या करेंगे, हंड्रेड से multiple करेंगे सिंपल में। तो seven upon five into hundred, पाँच से काटो, सेवन ट्वेंटी, एक सौ चालीस परसेंट, वन फोर्टी परसेंट। राजन बहुत अच्छे, गोपाल दुबे, आप सभी बच्चे क्लास को लाइक जरूर करो बाबू, सेशन को लाइक करो जिससे कि फटाफट बेहतरीन क्लास चल सके, ठीक है, ये आपकी जिम्मेदारी है। आइए आगे बढ़ें, नेक्स्ट क्वेश्चन, ये बताओ कि तीन बटा सात व कौन उचित भिन्न है, प्रॉपर फ्रैक्शन। बहुत इंपॉर्टेंट है ये, सुपर tet वाले भी इसमें गड़बड़ हो जाते हैं। इसको अगर P से लिखें, इसको Q से, तो P और Q में कौन सी ऐसी फ्रैक्शन है जो प्रॉपर फ्रैक्शन है चचा? हल्के में नहीं लेना, नहीं तो खुद हल्के हो जाओगे। चलो राजन को ब्लॉक करिए, ये अति नहीं महा अति कर दिए, इनको ब्लॉक करिए। इनको मैम की फोटो चाहिए बस, सर से कोई मतलब नहीं। अब मैम है नहीं, पता नहीं कहाँ दुनिया में है भी कि नहीं। पी एंड क्यू मैंने आपसे बोला था यहाँ पर ना भाई, तो पी और क्यू में कौन सा आप बता रहे हो? ठीक है, इसका जो करेक्ट आंसर है मेरे भाई वो पी वाला है, three upon seven. Three upon seven is a proper fraction. क्यों? ऐसा फ्रैक्शन जिसका डिनोमिनेटर बड़ा होता है, न्यूमरेटर छोटा होता है, वो प्रॉपर फ्रैक्शन कहलाता है। बात समझ गए ना? पक्का? न्यूमरेटर मीन्स ऊपर का गिनती, मतलब जिसे अंश बोलते हैं। जैसे इसमें तीन न्यूमरेटर है, सात डिनोमिनेटर है।
समझ गए ना? अच्छा ठीक है, तो इसी में से एक थी और ले लो। पंद्रह बटा नौ व एक बटा दो में कौन बड़ा है? कौन बड़ा? अगर मैं इसको आ, बी बोलता हूं, इसको डी, तो आप इसको बताना चाहते हो तो बी बता दो, इसको बताना चाहते हो तो डी। एनीवन कोई बताएगा? अखंड ब्रह्मचारी भाई, आपका तो नाम सुन के प्रणाम करने का मन कर रहा है। आप कहाँ थे अब तक? आजकल लोग थोड़ा सा भी ब्रह्मचारी नहीं हो पा रहे हैं और आप अखंड ब्रह्मचारी हैं। जिनको कोई क्वेरी है, कोई इंक्वायरी है, नीचे नंबर चल रहे हैं स्क्रीन पर, उस पर संपर्क करें। दिन में फोन कॉल करें, रात में व्हाट्सएप मैसेज करें, आपको बताया जाएगा। आइए टॉपिक पे बात करते हैं बी और डी में। देखो मेरे भाई, ये आधा है, इसका मतलब आप जानते हो 0.5। इसका भाग करोगे एक बार पूरा पूरा जाएगा, 1.6 समथिंग आएगा, यानी ये डेढ़ से ज्यादा है, ये केवल आधा है। रुपया में बात करें तो भैया एक रुपया साठ पैसा है, ये सिर्फ पचास पैसा है। तो ये छोटकऊ हैं, ये बड़कऊ हैं, और ये इनके बाप के दादा के बराबर बड़े हैं। मतलब ये पचास पैसा है, ये डेढ़ रुपए से ज्यादा है, डेढ़ गुना से ज्यादा बड़ा है। ऐसे इसे कर सकते हो, ऐसे कर सकते हो, यहाँ पे ऐसे कर सकते हो। Five upon three is greater than one upon two. Nitin बच्चा परेशान ना रहो, Nitin Vishwakarma PVR study app download कर लो, या फिर आप चैनल पे प्लेलिस्ट में जाओ, वहां पे सब दिया है, काहे को परेशान हो, डंडा कर दियो एकदम से। सभी कर लोगे ना तो आप कमेंट करके बताओ ये सारे सवाल आपको आते हैं कि नहीं। सभी जानते हो ना ये सब कि नहीं? बहुत मजेदार है ना, छोटा छोटा। अच्छा ठीक है, एक और आओ। क्लास का टाइम डेली रात नौ बजे लाइव होता है, डेली, हर दिन। कुछ दिन बीच में छुट्टी होती है, अगर डेली आओगे तो मैं बताता हूं कल बंद रहेगा, परसों चलेगा, क्या कैसे, लेकिन क्लास में रेगुलर आना पड़ेगा। कभी कभार भूल चूक से आने से कुछ नहीं होता है। कुछ लोग किसी का मोटिवेशन वीडियो देखे, जोश आ गया अचानक, आप पढ़ के मैथ हम फाड़ देंगे एकदम, दो दिन देखा फिर ठंडे हो गए, तो ऐसे कुछ नहीं होने वाला है। डेली क्लास में आओ, रेगुलर पढ़ो, करत करत अभ्यास से जन्मत वो तो सुजान।
इसका मान क्या आएगा? एनीवन कर लोगे? पक्का कर लोगे? देखो भाई, बहुत कम टाइम इस समय मिल रहा है। क्लास बहुत बड़ी नहीं चल रही। दस तारीख से हमारी कोशिश है लॉन्ग क्लास चलाने की। मैं फुल स्पीड में नहीं बोल रहा हूँ, वरना मैं बहुत फास्ट बोलता हूँ। खोपड़ी खोल के रखना पड़ता साथ में सुनने के लिए मेरी बात, नहीं तो समझ में नहीं आता है। देखो ये पांच और ये बत्तीस, दशमलव हटा के गुणा करते हैं। पांच दूना दस का जीरो हासिल एक, पांच तीन पंद्रह, एक सोलह, एक सौ साठ। दो अंक और एक तीन अंक पर दशमलव लगेगा तो जीरो पॉइंट वन सिक्स जीरो ये आंसर होगा। क्यों भाई, समझ में आया? दस बजे से आपकी DELED की क्लास है। साथियों, इस समय मुझे बहुत कम टाइम मिल पाता है, इसलिए मैं छोटी क्लास देता हूं। दूसरी बात, आप लोग का इसका एक नया बैच शुरू होने वाला है Basic maths का, दस तारीख से नया बैच ना। इस बैच में जितने बच्चों ने पढ़ना था उन्होंने सब्सक्रिप्शन ले लिया ऐप में जाकर के। जिन बच्चों को क्लास में सब्सक्रिप्शन लेना था आजादी महोत्सव का, वो ज्वाइन कर चुके हैं। लगभग इसमें 982 लगभग बच्चों ने सब्सक्रिप्शन ले लिया है और वो बच्चे अब प्यार से पढ़ रहे हैं। जो बच्चे नहीं पढ़ना चाहते हैं उनके लिए कोई ऑप्शन नहीं मेरे पास। दूसरी बात, इसका एक नया बैच आप याद दिलाना, मुझे भूलने ना देना। दस सितंबर से हम आपको न्यू बैच देंगे, बता देना अपने साथियों को। दस सितंबर से Basic maths का नया बैच रात नौ बजे, ठीक है। आइए आगे सुनिए, आगे सुनिए एक क्वेश्चन और बताना मगर प्यार से। चलो, एक सौ अट्ठाईस दशमलव पचास का बारह परसेंट बताओ भाई। यहां दशमलव लगा है, एक सौ अट्ठाईस रुपया पचास पैसा का बारह परसेंट कौन बताएगा? एनीवन कोई बताएगा क्या आएगा इसका मान? चलो जल्दी करो। देखो दशमलव देख के घबराना नहीं है। इंक्वायरी के लिए मोबाइल नंबर नीचे चल रहा है, बाबू काहे को परेशान हो? कमेंट में खूब सारा सवाल आ रहा है, मैं सबका देख रहा हूं। नीचे मोबाइल नंबर चल रहा है, उस पर संपर्क करो। मैं सबका कमेंट बोलूंगा तो आगे क्लास नहीं चल पाएगी।
गुणा का चिन्ह लगाओगे, परसेंट का चिन्ह हटेगा, सौ से भाग हो जाएगा। ठीक है, सिंपल है, बिल्कुल सिंपल है। यहाँ पर दो अंक पर दशमलव है, मैं एक काम कर सकता हूं अभी, अभी का अभी क्या, मैं यहां से एक जीरो से एक जीरो काट सकता हूं ना, क्यों, इसमें तो कोई डाउट नहीं ना किसी को? नहीं नहीं काटूंगा। चलो आप एक काम करो, इसको ऐसे भी तो कर सकते हो, दो अंक पर दशमलव है, नीचे दो जीरो बढ़ा लो, ऊपर दशमलव हटा के, तो ये बात भी तो वही हुई, गुणा बारह बटा सौ कर लो, बात तो वही हुई ना, चाहे इसको ऐसे कर रहे हैं तब भी, वो ऐसे कर रहे हैं तब भी। आप एक जीरो से एक जीरो काट दो यहाँ पे, हम्म ठीक है। अब देखो यहाँ पर बारह आ गया, यहाँ पर दस है, यहाँ पे सौ है, चार से काट सकते हो आप, लेकिन मैं काटूंगा नहीं। देखो बात यहाँ पे लंबी बढ़ रही है, क्यों? अब इसमें कैलकुलेशन में थोड़ा बुद्धि ज्यादा लगानी पड़ेगी, जुगाड़ से। देखो जुगाड़ क्या करोगे, अगर मैं इसको दो से काट दूंगा तो नीचे पांच पांच आ जाएंगे। हाँ कट सकता है, कट सकता है। देखो दो पंचे दस, ना ना ना, दो छंग बारह और दो पंचे दस, पांच से काटो, पांच दूना दस, ये हो गया अट्ठाईस, पचम पच्चीस, पाँच सत्ते पैंतीस। सही तो अरे बाबा बहुत मजेदार है ये। ये दो अंक पर दशमलव लग गया टू पॉइंट फाइव सेवन, सही गया कि नहीं? सही गया क्या? आंसर का हम जांच भी कर सकते हैं। एक सौ अट्ठाईस दशमलव, यार गलत लग रहा है मुझे, इतना कम तो नहीं आना चाहिए, इतना कम तो नहीं आना चाहिए। आपको क्या लगता है सही है? दस परसेंट देखो कम से कम सौ रुपए के बराबर होगा, ये गड़बड़ लग रहा है मुझे, पच्चीस के लगभग जाएगा। देखो कुछ गड़बड़ लग रहा है, आओ फिर से देखते हैं। 128.50 का 12 परसेंट ना, क्वेश्चन मैंने जानबूझकर ऐसा लिया कि आप लोग थोड़ा सा बुद्धि की ज्यादा इसमें प्रयोग करें, गलत होगा सही होगा हम लोग बिल्कुल इसको झेल के तभी जाएंगे आज। चलो हमने पहले दशमलव हटाया और नीचे दो जीरो बढ़ा दिया, इसमें कोई गुनाह नहीं किया। परसेंटेज का मान हटाना था, यहाँ जीरो बढ़ा दिया, इतना ठीक है।
एक ज़ीरो से एक ज़ीरो एक कट गया, दो छंग बारह। ए भाई यहाँ पे छह भी तो बचा है चाचा लोग, काहे को ऐसे इन दोनों का लेके इनको अनदेखा काहे को कर दिया। यहाँ पे छह भी बचा है तो इसमें छह से गुणा कर लो, छह सत्ते बयालीस, हाफिल चार, छह पंचे तीस, चार चौंतीस, हाफिल तीन, छह दूना बारह, तीन पंद्रह, पंद्रह रुपए बयालीस पैसा होगा। मनीता राव बिल्कुल सही, ठीक है, वेरी गुड, पंद्रह बयालीस होगा। रविंद्र शर्मा बहुत अच्छे, वेरी गुड। तो ये था एक छोटा सा टेस्ट जिसमें हमने आपको बहुत ही छोटे छोटे क्वेश्चन करवाए यहाँ पर। उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे। और 10 सितंबर से हम आपको इसका एक नया बैच देंगे जिसमें आप लोग जो भी चाहें वो फटाफट सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं और प्यार से घर बैठे सीख सकते हैं।